महावास्तु की पोल खोल के अभियान की दूसरी कड़ी में आप सब का हर्दिक स्वागत है पिछली वीडियो में मैंने प्रशन उठाए थे के ये महावास्तु का पहला आधार स्तंब पहला पिलर ही बिल्कुल कच्रा है कई नहीं ठहरता ये इसमें जो ये पंच तत्व बता रखे हैं ये पंच तत्व भारतिय नहीं है ये भारतिय मनिशा से संबंदित है ही नहीं इन्होंने क्या किया वुड जो वहाँ पर है वुड ऐलिमेंट उसको वायू बना दिया और वहाँ जो metal element है उसको यहां आकाश बना दिया और अभी तक 50,000 से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख चुके हैं लेकिन अभी तक उनकी तरफ से कोई स्पष्टिकर नहीं दिया गया है जो कह रहे हैं कि यह महावास्तु इस थोरोली सिस्टेमेटिक सर्वता वेवस्तित है यह वेवस्ता डपोर शंक आपकी पोल खोल रही है यह वेवस्ता क्या है जो आप कह रहे हैं लॉजिकल है रेशनल है साइंटिफिक अप्रोच है सारे सिनोनिम ले लिए हैं लॉजिकल रेशनल साइंटिफिक सभी एक ही बात है बताओ भई कौन सा तरक है हमारा दिमा काम ने कर रहा है आपका कौन सा तरक है यह के वहां वाले आपने एलिमेंट इनके समक्ष कर दिये और फिर क्या कह रहे हैं इट इस सिंपली दस एंसेंट टाइम टेस्टिड विजटम जो मैंने इस्ट्री पड़ी है तो उसमें तो सातमीं आठमीं इस्ताबदी तक का टाइम एंसेंट इंडिया की इस्ट्री पड़ी जाती है हर्शवर्दन तक का समय तो आप जरह यह बताएंगे एंसेंट एरा में कौन सा क्लासिकल टेक्स्ट ह जिसमें यह कहा रखा है कि वुड है वायू और मैटल है आकाश बताइए जिरा कौन सा टेक्स्ट है कौन सा फोलो कर रहे हैं आप जो आप तीस सालों से लोगों की भावनाओं के साथ खिलवार कर रहे हो वास्तू की महायात्रा निकालने के तयारी कर रहे हैं आप कौन से वास किस किस रिशी ने कसा है समय की कसोटी पर बताओ जरा यह जो आप हजारों लोगों को बेकूब बना रहे हो इतने सालों से वो सब आप से पूछ रहे हैं आप बताइए जरा यह लॉजिक क्या है इसके पिछे मुझे तो केवल बस एक गाना यादार है वो जोरों से मेरी मरजी मैं चाहे ये करूँ मैं चाहे वो करूँ मेरी मरजी मैं चाहूं तो वुड को वायू बताओं मैं चाहूं तो मैटल को आकाश बनाओं मैं चाहूं तो पिर्थ्वी से आकाश दू बना मैं चाहूं तो आकाश से वायू दू मरवा मेरी मरजी तो इनका तो ये हाल है महावास्तू फोर पिलर्स मेक महावास्तू तो मोस्ट रिलाइबल साइन्टिफिक एंड यूनीक सिस्टम बई बताइए जरा साइन्टिफिक क्या है इसमें आपका पहला पिलरी ने ठहर पा रहा वो आपने चुराया हुआ है और चलो चुरा लो एज़िटीज तो रख लो उसको आपने तो वो इंडियन कंटेक्स्ट में ऐसा गड़ मड़ कर दिया ये चाइना वालों की पुरानी आदत है मैं बता रहा हूँ आपको चाइना में कहें थ्री लेगड फ्रॉग बताओ चार टांगे उती एक तोड़ दी और उसमें एक आइटम है ड्रेगन टर्टल मतलब जो टर्टल है जो कच्छु है उसपे ड्रेगन का सिर लगा दिया ड्रेगन हेडि टर्टल कर दिया इतनी विसंगती है वहाँ पर चाइना तो है ही तोड़ फोड का हिमायती पूरा आप देखो चाइना बिलकुल अलग थलग पड़ा हुआ है आतंकवादियों को शेह देता हो जिस भी देश में आतंकवादी है और उन पर बैन लगाने की कोशी की जाती है यूएन सिक्योरिटी कॉंसिल में वो अपना वीटो पावर यूज कर लेता है बैनी निलगने देता वो इंडिया के एंटी आतंकवादी है यूएसे के एंटी आतंकवादी है लेकिन चाइना उनको पूरा स्पोर्ट करता है चाइना को कहते है कि कंट्री अफड्रेगन हमें कंट्री आफ टाइगर दोनों में संक्ती है यह नी तो यह तो जो वास्ट कहा रहे हो ना महावास्टू यस नहीं यह चाइनीज एजनड़ा गुप्त चाइनीज एजनड़ा पेश्किया ज़ा है और जोई जी महावास्तु जोन और इतने ये बी-सी-डी करके दे रखा आपने 32 एंट्रेंसिस, 16 महावास्तु जोन ये सब गोरक दंदा फैला रखा है, गुरु गोरक नात ने इतनी सारी विदियां दी थी, ध्यान की, योग की, प्राणायाम की, तो लोगों ने नाम रख द गोरक दंदा, ये गोरक दंदा है सारा, धीमे धीमे करके मैं सब पोल पट्टी हो लूँगा इनकी, ये थोड़ा कि चीनी जो गोबर है, उसको आप अगर कोई इंडियन आयूरवेदिक मैडिसन बेचने वाली कमपनी है, उसके डब्बे में आप पैकिंग करके उपर से 54 ल तो आपने पहली बात तो आप महावास्तू के नाम पे वैदिक वास्तू उसको डाउन कर रहे हो, उसको आपने मजाक की चीज बना दिया है, ये समान महारक दो, वहारक दो नीली पिली पट्टी लगा लो, खलाना जो अनेक्टिवेट कर दो, ये वास्तू थोड़ा है, वै वादू की चीज बना रहे हो, बस ये यहां रखो हो जाएगा सब, सबसे बड़ी जो चोट वैदिक वास्तू को पोचाई गई है, वो मेरे खाल में ये महावास्तू के द्वारा है, जिन्होंने इसको बस कमाई का दंदा बना लिया है, और लोगों की भावनां से खिलवार अब आप आईए, इसी के बेस पे इन्होंने अब क्या किया है, पंच महाबूतो की मैत्री, उनकी शत्रूता वो बना दी, पेज नमबर 14 से 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23 पेज तक, और देखो कलाकारी क्या किया है, अब जब आगे पेज नमबर 14 पे पानी ले लिया इन्होंने प्रूव हो गया, और यह साइन्टिफिक मैथड़ है, इन्होंने मान लिया, हो गया वो, सही हो गया, प्रूव हो गया, जब कि क्या था, चाइनीज सिस्टम अपनी जगह है, गोबर अपनी जगह पढ़ा रहेगा, तो खाद बन जाएगा, और वो काम आएगा, और अमरित है, वो अपनी जगह ठीक है, दोनों को उड़ गोबर करने का से क्या मिलेगा, एक मुझे बड़ी छोटी सी काहनी सुनात जबा लगा, उसने का, रात मुझे एक सपना आया, कि भाई तुम विदूशक को कहा, कि तुम तो गिर गए हो चीनी मल कुंड में, चीनियों की पोटी में, उसके कुंड में, और मैं इंडियन शैद के कुंड में गिर गया हूँ, और अंदर इंदर मुस्कराने लगा राज विदूशक तो विदूशक था, उसने का, हाँ माराज, बिल्कुल सही बात है, मुझे भी यही सपना आया, लेकिन मुझे थोड़ा आगे भी आया उससे, राजा ने पूछा, आगे क्या आया, उसने कहा कि हम दोनों बाहर निकले, और दोनों फिर गले मिले, और प्रेम वास्तु का ठपा लगा के पेश करने के चकर में दोनों का गुड़ को बर कर दिया, ना वो फेंगश्वी रही, ना वास्तु रही, ना म दे दिया महा वास्तु, महा समझते हो ना क्या होता है, महा यात्रा, मतलब मौत, अंतिम यात्रा, महा निर्वान, महा परी निर्वान मतलब डेथ इन्होंने पूरी ठान लिया कि जो वैदिक वास्तु है ना उसको कबर में सुला के रहेंगे ये ये इनकी जो हरकते हैं अब आप देखो अगर आप चाइनीज एजिटीज लेते जो इन्होंने ले रखा देखो पेज 14 पर स्पेस क्रियेट्स वाटर कि जबकि चाइना में क्या है स्पेश की जगह मैंटल्स वोर्टर इस favor से पढ़ते हैं उसको इस तरह समझाया जाता है हम भी लेकिन अब अगर मैटल में मतलब ऐसा घड़ा है जो के मैटल का है और बंद कर दिया उसको आपने उपर से तो बिलकुल ने वाला हो यह मतलब है सीथा अब इंडियन वाला बता तुम्हें आपको पहले ये समझ लें फिर क्या है फायर को वाटर डिस्ट्रोई करता है चलो जी फिर और क्या है ये था असली चीज़ था वाटर नरिश इस वुड इस तरह से संगती बैचनी थी अब हम यहाँ 2003 में मैंने बुख लिखी थी रेजिडेंशल वास्तु पर और वेदों के अनुसार वास्तु के जो क्लासिकल टेक्स्ट है उनके अनुसार उसमें मैंने दे रखा है यह सारा मानलो चलो वाटर एलिमेंट आप ले लो वाटर को बढ़ाता कोन है पिरत्वी तत्तो पिछली वीडियो में मैंने बताया था थर्स्टी क्रो का एक्जामपर लेके पानी को कम कोन करता है वाई यू अब आपको घर में पोचा लगाया आप हवा चला दे तो पंखा तो क्या होता है वो वहाँ से उड़ जाता है वो वाश्त पिकरन हो गया है वही लेकिन वहाँ से नहीं दिखरा आपको या पानी के उपर हवा सरसराती है या कम कर देती है उसको ऐसे कहलो वाश्त पिकरन हो रहा है इस तरह से फिर बादल बनेंगे उसके और जल का उल्टा कोन है अगनी बस ये था स्पेस का कोई मतलबी नहीं है आपर स्पेस में तो चार जो बाकी महाब होता है उनका खेल चल रहा है जो चाइनीज फैंग शुई के साथ इसको कोरिलेट करने की कोशिच हो रही है ना इससे कुछ फल नहीं निकलना बेकुफी है ये मैं तो ये कहूंगा गलती कर दिया आपने तीस साल से चल रही है वो ये जान बूज के की उसको सुधार लो भी भी अब राम मंदिर के मामले में गलती थी सुधर गई ना बाइबल में लिखा हुआ है कि सूर्य धर्ती की परिक्रमा करता है साइंटिस्ट हैं उन्होंने सुधार दी अब भी सुधार लो आप अपनी गलती वरना तो आप देखो चीनीस सब्वेता बिलकुल अलग है भारोपी है परिवार है भारत यूरोपी है भाशा का हमारी भाशा बहुत मिलती जुलती है यूरोप की और हमारी जुलती है वर्ड लेकिन चाइना में देखो आप चीनी जोतिश बारा जानुवर है वहाँ पर जॉडियक में राशी मंडल में बारा जानुवर है जबकि हमारा जो जॉडियक है और यूरोप का जॉडियक है सेम है एरीज है दोनों में मेंडा टॉरंस है वरिशब दोनों में है जैमनी लड़का लड़की का जोड़ा मतलब केवल जानुवर नहीं है कहीं वो नर है कहीं चोपाए है कहीं कीट राशी है कहीं जल्चर है कहीं उसमें धनू राशी है हमारा निरायन सिस्टम है अधरवाई सेम है बिल्कुल लेकिन चाइना का बिल्कुल ही अपोजिट बारा जानवरों का प्रतिनिद्द बारा राशियां रैट आक्स टाइगर रैबिट ड्रेगन स्नेक होर्स गोट मंकी रूस्टर डॉग पिग और मजदा चीज सब को मार के ख चोड़के और चोपाए क्या वो तो रेंगने वाले सांप और अजगर को नहीं छोड़ते हैं वो तो चीटियों और दीमक तक की चटनी बनागे खा जाते हैं उड़ने वाले चील कववे तक ना छोड़े हो वहां का आंक जोतिश बिल्कुला लगा है लो शू ग्रिड पर आधारित है इंडियन निमरोलोजी बेसिकली वैदिक जोतिश है एतनी डिगरी पर ये ग्रह वैट है तो इसका ये मतलब है उनके आप देखो आठ का अंक शू माना एता है जबकि अगर आप वेस्टरन सिस्टम में लो जनरली शू मानते हैं उसको पाइथागोरीन सिस्टम अफ निमरोलोजी में वहाँ फैंग शू में फोर एनिमल थियोरी है और उन एनिमल को भी विखा जते हैं और हमारे हैं क्या है हमारे हैं दस दिगपाल नव ग्रह आठ दिशाओं के आठ ग्रह स्वामी है और आठ दिगपाल है फिर एक उर्दु देशा आकाश जो के अनंत ह है आकाश उसके स्वामी ब्रह्मा जी ब्रह्मा का मतलब है जो फैलता चला जाए एवर एक्सपेंडिंग जो बिग बैंक थियोरी है वो और यह कह ले रहे हैं इसको को रिलेट कर दिया मैटल को आकाश से मैटल की दिशामा होती है वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट उसको ऐसे स है इतना आदर करते हैं पूजते हैं उनके लिए मंत्र है हर एक दिगपाल के लिए मंत्र है वास्तु में वास्तु पुरुष के लिए मंत्र है नव घ्रहों के मंत्र है किसी भी organization कोई भी संस्था उसके लिए तीन स्टेप होते हैं मेरे पास धर्म भी शेयर रहा है बी-ए में भी मैंने इंजिनिरिंग की डिगरी भी की लॉग की भी की बी-ए भी की एम-ए की बाद में फिलोसफी में तीन स्टेप होते हैं गुरू, गरंथ और पंथ सबसे पहले गुरू वो ये पर्टिकल परसन ओशो मालो, अब सब ओशो आइट का लाए जा रहे हैं उनकी बुक्स हैं तो यहाँ पे गुरू जो है अब आप देखो ये है वास्तू का मामला वैसे ये है नहीं कुछ वास्तू इसमें सब फेंग्शु भरापड़ा है और फेंग्शु भी प्योर नहीं रखा गया चलो खेर तो गुरू जो है मैं मतम के पांचमें अध्याय के पंदरवें शलोक में कहा गया है स्थपती स्थापना अरह स्थपती को नहीं है स्थापना उसे बिल्दिंग कंस्ट्क्शन की जानकारी होिनी अरह एक्सपर्ट हो उसमें और आज की डेट में जिसने आज की डेट में या तो सिविल इंजीनिरिंग की डिगरी ले रखी है या architecture के लिए रखिए या कम से कम डिप्रलोमा ओल्डर ही हो लेकिन master architect तो डिप्रलोमा वल्ला चलेगा भी नहीं खेर master architect, civil engineer या architect वो हो और उसका अच्छा खासा experience हो building design में, building construction में 25 साल काम किया है मैंने अलग-अलग departments में तब कहीं जाके वो अरहता प्राप्त करेगा वो उसके लिए eligible होगा आज की डेट में आप किसे दवाई भी लेने जाते हो आप पूछते उससे MBBS MD हो तब कहीं जाके लाओगे आप medicine का भी MD चाहोगे आप कान भी उसको दिखाओगे जो ENT का MD और उसके साथ में कहीं से पता नहीं क्या क्या experience लेक्या है और यहां यह वास्तु के लिए लोग पूछी नहीं रहे तुम्हारी अरहता क्या है क्या एक्सपर्टीज है कहां से पढ़ा तुमने कौन सी डिग्री लेर क्या अपने बिल्डिंग कंस्ट्रुक्शन की दूसरा स्तंब होता है ग्रंथ उसमें पहला ही पिलर दोखा दे गया पंच तत्व चाइना से उठाया चाइनीज माल समझते हो आप टू मिनट नोडल अभी लाई अभी तयार मोमोज क्या हाल हो रहा है खाखा के लोगों का यह होगा जटपट का काम कोई नूट्रिशन नहीं मिलना यह उठा के वहां लग पहले जो यह महागरंथ है इनका वो दरख चुका वो उपर लोड लेने के लिए तयारी नहीं अब कमजोर पड़ गया बिलकुल था ही कमजोर बस ऐसे हमारे हैं तो कहते है ना जो दिखता है वो बिखता है बस एड के बलबुते पे चल रहा है दम खम नहीं आप देख लो अब इसके बेस पे जो सारी रेमेडी बनाई गई हैं बाद में सब रेमेडी इनी पंच तत्तों के बेस पर होंगी और सब गलत हैं मैं दावे के साथ कह रहा हूँ मैं इन्वाइट कर रहा हूँ आपको बताए मुझे जो महावास्तु जिन्हों ने पढ़ा है वो बताए उपनिशन से बताए था और जो भुक्त भोगी हैं जो पट्कें लगा लगा के ठक चुके कुछ मिला नहीं वो भी अपने एक्सपिरिंसी शेयर कीजिए पिछले वीडियो में कई लोगों ने अपने इमानदारी से एक्सपिरिंसी शेयर किये हैं ताकि ये लोग महावास्त जो अपने आप में कल्ट बन गया है ये दूसरों को और ज्यादा बेकूप ना बना पाएं बोले बाले लोग इनके जाल में ना पसें धन्यवाद